नमस्कार आप देख रहे हैं लाइट टुडे न्यूस और मैं हूँ आपके साथ चबी आज भार्टी किसान यूनियन लोग शक्ती के पंचायत वजण अगर नीलम धर्म काटे के पास केशफ चौधरी प्रदेश सचिफ के आवास पर आयज़ित की गई पंचायत के बाद भार्टी किसान यूनियन लोग शक्ती के सभी पदारीकारी केशफ चौधरी प्रदेश सचिफ के नेतरत में भीम नगर विजण नगर में चल रहे धरने को समर्थन देने गए के शफ चौधरी ने कहा कि NHI द्वारा बनाया जा रहे राश्टिय राजमार्क NH24 पर भीम नगर के लोगों को आने जाने का रास्ता बंद कर दिया गया है चेत्र की आबादी लगभग पचास से साथ है गरीब मजदूर परिवार के लोग रहते हैं जिसकी आबादी लगभग पचास से सत्तर हजार है कॉलोनी में आने जाने का एक ही रास्ता था जिससे NHI द्वारा बंद कर दिया गया है कॉलोनी में ना तो अमबुलेंस आ सकती है बच्चों को स्कूल आने जाने में बहुत ही परशानी का सामना करना पड़ रहा है चौधरी ने कहा अगर भीम नगर के निवासियों को NHI द्वारा रास्ता नहीं दिया जाता तो भाते कसांग यूनियन लोग शक्ती NHI आफिस के बहार अनिशित कालिन धर्ना प्रदर्शन करीगी पदादिकारी उपस्ति रहे लोगों की समस्य खत्म होगी पर भाई मुझे एक बात बताओ यहां की जनता जा कहां यह गरीव आदमी यह मजदूर आदमी जहां रोज सुन्दे में यह आता है कि नीलम धरम काटे से पीछे उन लोग ने पैसे लिए हैं पतानी नीलम धरम का देंगे काला करके देंगे अभी तक उस पर आपके सामने देख लो बजड़ी पड़ी हुई है अरी जो आप जैसे देख रहे हो यहां पिछा है यहां पर नल्लक क्या दिया अभी तक कोई इनकी सब्दा आए हैं कि दखाद हो आई कि आज हम धीम नगर के निवासियों को अ ठाथ हो पकला जब कहा चयरा नहीं होगी संगथन आज 15 दिन का रास्ति की मांग करता है इसको में सम्रतन करेगा प्रोब्लम को लेकर केसर जोगरी के बात करना चालता हूं कि यहां के रास्त नहीं विला आकर यहां के लोग करीब है कि अब बात की आ रही है कि लोग भी नहीं के अधिकारी तरह बरश्ट वेते हैं अब नहीं निलन दरम कांटे का रास्त लिया उसके लिए अमने चार दिन संगर्ज करा फिर जाके नहीं रस्त दिया मैं यह एनचाई के अधिकारी चाह क्या रहे अगर यहां के लोग अगर रास्ता नहीं दितते यह तो हम इनकी इट से इट वजानेक काम करेंगे